नमस्ते माई डियर यूटीव फामली वेलकम बैक टू माई चैनल मल्टी टास्किंग मम्मा में ये मम्मा आपके लिए एक ऐसा कंटेंट लेकर आए जिसमें कि आप अपने समय की बच्चत के साथ साथ अपने इस पेस सेवी कर सकते हैं और साथ ही अपना मनी सेविंग भी कर सक करते हैं सो देखिए हम लेडिस की जो शुरुवात होती है सुबह से हम लोगों को बड़ा एनरजेटिक रहना बढ़ता है पहले बच्चों को स्कूल भेजना फिर बच्चों के पापों को ऑफिस भेजना और फिर उसके बाद की हमारी जो घर की जिम्मेदारिया है वो सबी सो फ्रेंड्स मॉर्निंग की जो शुरुवात होती है क्लीनी की वो मेरे बैटरूम से ही होती है सो में क्या करती हूं जिती भी टॉइस वगेदा होती है सिराने पे उन सब को नीचे गिरागे पूरा क्लीन कर देती हूं कॉल इन वगेदा से तो हैंड टू हैं तो यह सबसे पहला जो काम होता है आपको अपना बैटरूम सेट करना होता है तो एक अंदर से ही काफी अच्छी रिफ्रेशिंग आती है सो दूसरा जो ट्रिक है वो मैं बताने वाली हूं इस पेस सेविंग के लिए यह जो कॉर्णर आप देख रहे हैं डोर और अल्मिरा के बीच में इसके लिए हम काफी टाइम से सर्च कर रहे थे एक पोर्टेबर टेबल जिसकी कॉस्ट हम मार्किट में सर्च आउट कर रहे थे तो दो हज़र तीन हज़र चारह सार इस तरीकी की आ रही थी तो यह हमने थोड़ा सा महनत करी मतलब मैंने नहीं वैप आउट किया और उन मैंने इक स्टोरे इसके परपस से यूज़ कर लिया है यहां पर सो जैसे की कारपेट हो गया योगा मैट है और जितना भी टॉइस वगेरा और जितना भी टॉइस की बात करती हूँ तो यह भी सेम पिलर की वज़े से स्पेस निकला हुआ था तो हमने क्या करा है यहां को इ अगर आपके पास एक अच्छी ट्रिक है तो प्लीज कमेंट करके जरूर बताईएगा अगर मैं इस वास की बात करती हूँ तो यह मैंने मिश्व से हैंड प्र मेंड प्रिंटिंग करवाया था वास के उपर वास नहीं एक ग्लास है तो उसी के ओपर पेंटिंग करवा दी तो उसको भी काफी अच्छा लगा और यह ट्रिक मैंने इसलिए यूज की ताकि कम से कम बचों का जो इसक्रिन टाइम है वो से बच पाए और कुछ इनुर्वेटीब करें तो साथ ही हैंड टो हैंड ही मैं इसके ओपर का जो एरिया होता है ड्रेसिंग टेबल का वो भी तो वैल साले टॉवल सोग गए थे उनको मैंने तया करके अलग रग दिया है और जितने भी कपड़े गंदे इसके पीछे टंगे हुए थे तो इनको वाश करने के लिए में लेकर जा रही हूं तो साथ ही मैं यहां पर वाश्य मशीन भी लगा दूंगी और इसके बारे में फिक्स आउट नहीं होगी तो नाओ दिस इस दफाइनल लुक ओफ माइ बैड रूम मॉर्निंग में क्या हाल था इसका और अभी आप देख सकते हैं कि हाफ एनार में इस रूम की पूरी काया ही बदल गई है तो मुझे इतना अच्छा लगता है ना इतना साफ सुत्रा घर अब तक नहीं है तब तक तुम्हें खुशी हो सकती हो तो फ्रेंड्स अब थोड़ा सा रस लेने के बाद इस ते भी कपड़े दूल चुके थे तो इनको मैंने सुखा कर अब इनकी तैय कर रही हूं तो हैंड टू हैंड इसको मैं रख दूंगे अगर यह मैंने अभी अलम इनको तैय करके आप अलमीरा में सैट कर दियें तो फ्रेंड्स अपने आपको इतना काम करते हुए देख मुझे एक चीज़ याद आ गई कि चेतन भगत ने कहा था लेडिस के लिए स्पेशली अगर आप वरकिंग नहीं है तो आप अपना इंट्रोडेक्शन कभी भी यह क आप में सच में आप बहुत अच्छा मोटिवेट करते हैं और काफी अच्छा लगेगा तो यह देखिए मैं आपको एक और चीज़ बताना चाहरी हूं काफी अच्छा लगता है मुझे यह ट्रिक जिती भी बैट शीट्स वगिरा होती है उनको तैय करके आप उनके जो पी अच्छे से करेंगे तो कभी सर्वटे नहीं पड़ती है और आपको एक जगे पर आपको सारी चीज़े मिल जाएंगी तो अब यह मेरा डैस का टाइम है फाइनली पानी पी लिया आप में टीवी देख रही हूं अब एक DIY आपके साथ शेयर करना चाहूंगी यह इस तरीकी की बॉक्स हमारे घर में होते ही होते हैं क्योंकि आज ओनलाइन का ट्रेंड है आज कल तो हम काफी चीज़े मगाते हैं तो हमने सोचा यह जो वाल पेपर आप मेरा पीछे देख रहे है ना यह थोड़ा सा वाल प है वो भी बढ़ जाएगी तो इस तरीकी की DIY आप यूज कर सकते हैं तो आपके लाइक बॉक्स तोगेरा भी अच्छे लगते हैं और देखे इसमें सारा योगदान है ना वैब अप का है मेरा नहीं है तो देखा जाए तो अगर हजबेंट वाइफ दोनों मिलके किसी भी का हैं तो उसका रिजल्ट काफी अच्छा पॉजिटिव निकल कर आता है तो आप भी अपने घर में अपने हजबेंट से थोड़ा बहुत वर्क ले सकते हैं अजी कोई बात नहीं है तो यह देखे कितना परफेक्ट्री इनो नहीं हापर सैट कर दिया है यह इसकी पूरी लू साथ ही जिन लोगों ने अभी तक मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो प्लीज सब्सक्राइब माई चैनल और बैल आइकन है उसको भी प्लीज प्रेस कर दिजीगा तो डैट जिती भी निव वीडियो के नोटिफिकेशन से वह आप रगू को मिलते रहेंगे तो आ